नमस्कार दोस्तों, आज है 10 अप्रैल। चलिए देख लेते हैं Reet और Rpsc से जुड़ी हुई आज क्या क्या न्यूज़ निकल कर आ रही है। तथ्य छुपाकर आवेदन करने वाले शिक्षकों के छह हज़ार चार सौ सैंतीस पद खाली। Reet लेवल प्रथम 2018 में चौबीस हज़ार छः सौ पिचासी पदों पर भर्ती निकली थी। इसमें अठारह हज़ार दो सौ अड़तालीस पद भरे गए थे, लेकिन कई शिक्षकों ने तथ्य छुपाकर दोबारा आवेदन कर दिया था। प्रार्थी भवानी ओला सहित अन्य ने इसे लेकर कोर्ट में याचिका दायर की थी। उन्होंने न्यायालय के आदेश के बाद ज्वाइन नहीं किया था। इसके चलते इसमें छः हज़ार चार सौ सैंतीस पद खाली रह गए थे। कोर्ट ने आदेश दिया था कि पहले से कार्यरत जिन शिक्षकों ने यदि अपने गृह जिले या समीप के जिले में जाने के लिए तथ्य छुपाकर आवेदन किया है तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। उक्त शिक्षकों ने काउंसलिंग में हिस्सा ले लिया था, लेकिन कोर्ट के आदेश के बाद पोस्टिंग नहीं ली। तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती Reet लेवल प्रथम में रीशफल प्रक्रिया में भाग न लेने वालों से विकल्प पत्र भरवाए जाएंगे। रीशफल में प्रक्रिया में भाग नहीं लेने वालों के डाटा शाला दर्पण पोर्टल पर अपलोड करने होंगे। सीकर। सोशल साइंस व गणित के पेपरों में दो प्रश्न होंगे डिलीट। अजमेर राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा वरिष्ठ अध्यापक संस्कृत शिक्षा प्रतियोगी परीक्षा 2018 के ग्रुप ए के दो विषयों सोशल साइंस और गणित में दो दो प्रश्न डिलीट कर दिए गए हैं। आयोग ने इन डिलीट प्रश्नों समेत सभी प्रश्नों पर आपत्ति मांगी है। इस ग्रुप के जीके और विज्ञान के पेपरों में कोई प्रश्न गलत नहीं हुआ है। यह खुलासा आयोग द्वारा जारी चार पेपरों की उत्तर कुंजी से हुआ है। आयोग ने इस प्रतियोगी परीक्षा के ग्रुप ए के जीके, सोशल साइंस, साइंस और गणित के पेपरों की आंसर की जारी की है। इन आंसर की का अवलोकन करने का पता लगता है कि सोशल साइंस में कुल 150 प्रश्नों में से दो प्रश्न डिलीट कर दिए गए हैं। इस विषय में प्रश्न संख्या 117 और 125 को डिलीट किया गया है। वहीं गणित में प्रश्न संख्या 55 और 77 को डिलीट किया गया है। ग्रेड थर्ड शिक्षक भर्ती लेवल प्रथम के 8000 पदों के रीशफल परिणाम जल्द होंगे जारी। जयपुर। तो ये थी दोस्तों Rpsc और Reet से जुड़ी हुई आज की प्रमुख न्यूज़।